जेल्स टेक्स एल्लेके वेचान कर। कोईपण वस्तुना वेचान उपर सरकार द्वारा वसूल वमा अवतो कर छे। दुकान दार ग्राहक पासे थी वसूल करीने सरकार में जमा करावे छे। ते हमेशा वस्तुनी वेचान किम्मत उपरज गणाय छे। आईए आपड़े सेल्स टेक्स वीछे जोय। हवे आपड़े वेट वीशे। एटले के value added tax वीशे जोये। तो तेने गुजराती मा मुल्य वर्धित कर कहे छे। ते वस्तुनी किम्मत मज समाविष्ट होय छे तेने अलग थी वसूरवामा आवतो न थी अहीं आपने जोयू जे सेल्टेक्स आने वेट आ बन्यकर पहला लेवाता आता परन्तु हवे जी एस्टी लेवामा आवे छे अज जी एस्टी एटले सू तो गुड्स एंड सर्विस गुड्स नो स्पेलिंग नो प्रथम मुडाक्सर जी सर्विस नो प्रथम मुडाक्सर एस आने टेक्स नो प्रथम मुडाक्सर टी ए त्रण मुडाक्सरों ने भेगा करिये तो आपने एनू टुंकु रूप जी एस्टी मड़ से जेनो अर्थ थाए से वस्तु अने सेवा क पर GST नो थोड़ो वदू परिचे आपड़े मेडविए 1 जुलाई 2070 थी भारत सरकारे गुड्स एंड सर्विस टेक्स इलके GST लागू पाड़ेल छे GST लागू पड़वा थी और प्रत्यक्स कर वेराओ इलके इनडारेक्ट टेक्सीस जेवा के Central Excise, Service Tax, Value Added Tax, Entry Tax, मनोरंजन वेरो, Luxury Tax वगेरे समली करन थाई GST लागू पड़े छे ते वस्तु अने सेवा बन्ने उपर वसुलवाम आवे छे ते प्रत्यक्स कर शे GST त्रण भागमवे चाएल छे 1. CGST जे केंदर सरकार हिटशड़ावे 2. SGST जे राज्ये सरकार हिटशड़ावे 3. IGST जे आंतर राज्योना वेवारो पर आवे हवे आपने किटलाक GST आधारित प्रश्णो जोहिए पेलू उदान जोहिए तो एक दुकान में बुटनी एक जोड़ीनी किम्मत रुपिया 600 छे तेना पर 5 टका GST लेवामा आवे छे तो बिलनी रकम सोदो अहीं आपने जोहिए के रुपिया 600 नी किम्मत पर लेवामा आवतो GST बराबर रुपिया 5 तेथी रुपिया 600 नी किम्मत पर लेवामा आवतो GST बराबर 600 गुण्या 5 भागया 100 मडे अहीं आपने छेद उडारता जवाब आपने 30 रुपिया मड़ छे आ 30 रुपिया GST छे हवे अहीं आपने बिलनी रकम सोदी होए तो वस्तुनी किम्मत औने GST नी रकमनों सरवालो करवो पड़े वस्तुनी किम्मत 600 रुपिया हती औने GST नी रकम 30 रुपिया छे आ बन्यनों सरवालो अपने 630 रुपिया मड़ छे हवे अपने बिजू उदाहरन जोईए हरेस एक रेफ्रीजरेटर बार टका GST साथे रुपिया 28,000 मा खरीदे छे तो GST उमेरे पहला रेफ्रीजरेटर नी किम्मत केटली हसे अहिए आपने जोईएस एक हरेसे जी रेफ्रीजरेटर खरीदेऊ 28,000 मा खरीदेऊ छे अने एम जीएस्टी समाविष्ट छे जीएस्टी जे समाविष्ट छे एनी रकम आपने बाद करीने रेफ्रीजरेटर नी किम्मत सूधवानी छे तो सवथी पहला आपने जोई है के बार टका जीएस्टी लगाविष्ट पहलानी किम्मत रूपिया 100 होए तो जीएस्टी लगाविष्ट साथेनी किम्मत 100 वत्ता बार बराबर रूपिया 100 बार थाए अहीं GST साथे नी किम्मत रुपिया एक सो बार होए त्यारे मूढ किम्मत रुपिया सो थाए तेथी GST साथे नी किम्मत रुपिया अठ्यावीस हजार होए त्यारे मूढ किम्मत केटली थाए ये अपने सोदिये तो रेफ्रीज रेटर नी मूढ किम्मत बराबर 100 भागया 112 गुण्या 28,000 जेनों आपने छेदूडारता आपनने 25,000 रूपिया जवाब मढशे